अगर आप एक लड़की हैं और कोई भी कोर्स कर रही हैं, चाहे वो ग्रेजुएशन कर रही हो आप या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रही हो या उससे हायर स्टडीज कर रही हो, तो अगर आप कोई भी कोर्स कर रही हो या फिर आप किसी एनजीओ के अंदर काम कर रही हो या फिर किसी रिसर्च फील्ड के अंदर आप काम कर रही हो या फिर आप कोई टीचर हो, चाहे वो प्राइवेट से हैं या गवर्नमेंट से हैं, तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छी internship निकल के आई है जिसमें आपको twenty thousand rupees per month दिया जाएगा। और जहां पे आप internship करने जाएंगे तो आपकी internship होगी दिल्ली में, तो इसका मतलब ये हुआ आपको दिल्ली में रहने के लिए हॉस्टल भी दिया जाएगा और साथ के साथ आपको आने जाने का जो खर्चा होगा आपके घर से दिल्ली में, दिल्ली से आपको घर के आने जाने का खर्चा भी आपको दिया जाएगा, हॉस्टल भी दिया जाएगा, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज भी आपको पर मंथ दिया जाएगा। तो ये internship निकल के आई है Ministry of Women and Child Development के अंदर और ये सिर्फ लड़कियों के लिए है। इसकी लोकेशन आपको दिल्ली में मिल जाएगी और इसकी जो ड्यूरेशन है आपको दो मंथ ये internship करनी ही पड़ेगी। तो ये हर मंथ निकल के आती है internship. जब भी आपके पास टाइम निकलता है दो महीने का तो जरूर से जरूर आपको इस internship में अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि बहुत अच्छा जो सैलरी है वो भी आपको बीस हजार रुपये पर मंथ मिल रही है, हॉस्टल भी रहने के लिए मिल रहा है, आने जाने के लिए जो खर्चा है ये भी आपको वहीं से दिया जाएगा। और जब आप इस internship को कंप्लीट कर लेंगी तो आपको Ministry of Women and Child Development की तरफ से, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसकी तरफ से एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा कि आपने यहाँ पे इतने महीने के लिए ये internship करी हुई है, जिससे आपको भी पता चल जाएगा कि मिनिस्ट्रीज के अंदर किस तरीके के काम होते हैं, किस तरीके के अंदर जो महिलाओं के लिए प्रोग्राम बनाए जाते हैं और उन्हें एग्जीक्यूट कैसे किया जाता है और, और कैसे प्रोग्राम बनाए जा सकते हैं जिससे वुमेन एम्पावरमेंट हो सके। तो ये सारी चीजें हैं, इस internship के दौरान आपको ये सिखाया जाएगा। तो ये internship अभी जो निकल के आई है वो निकल के आई है अप्रैल टू मई बैच के लिए। मींस अगर आप अभी भरेंगे, मार्च में internship को भरेंगे तो अप्रैल और मई में आप internship को कर पाएंगे। तो इसको फिल कैसे करना है और सारी डिटेल्स क्या है एक एक करके मैं आपको बताऊंगा, आप तसल्ली पूर्वक बस समझिए जरा। आप देखिए, ये मैं हूं Ministry of Women and Child Development की ऑफिशियल वेबसाइट पे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे आना है, इसके होम पेज पे आना है। देख लीजिए यहाँ पे मैं होम पेज पे हूँ, आप यहाँ पे होम पेज पे आएंगे और जैसे ही आप इसके होम पेज पे आके क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये ऐसे कुछ इस तरीके का ओपन हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले आना है आपको व्हाट्स न्यू के अंदर। आप यहाँ पे व्हाट्स न्यू के अंदर आएंगे। जैसे ही व्हाट्स न्यू के अंदर आएंगे यहाँ पे लिखा हुआ है internship एडवर्टीजमेंट फॉर अप्रैल और मई मंथ के लिए है, इसी पे ही आप क्लिक करेंगे तो जब आप ये internship का फॉर्म भरेंगे तो आपको अप्रैल और मई मंथ के लिए ये internship करने को मिलेगा। तो देख लीजिए यहाँ पे अब क्या करना है, आपको internship एडवर्टीजमेंट के बारे में बताया गया है, तो इस पे जरा क्लिक करते हैं internship एडवर्टीजमेंट पे। जैसे ही मैंने क्लिक किया है तो आप ये देख लीजिए यहाँ पे ये ओपन होके आ जाएगा। तो सबसे पहले कौन अप्लाई कर सकता है, वुमेन स्टूडेंट, कोई भी हो, कोई कोर्स कर रही हो प्लीज अप्लाई कीजिए। स्कॉलर हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, किसी एनजीओ में काम करते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप टीचर हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Internship आपकी शुरू कब से होगी, एक चार दो हजार चौबीस से लेके इकतीस पांच दो हजार चौबीस तक ये internship आपको चलेगी। आपको किसी ना किसी कोर्स करते हुए होना चाहिए, जो मैंने आपको बता दिया है।
ठीक है, अब आगे चलते हैं, आपको अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए सिंपल है, जैसा कि आपको पता है एज ग्रुप 21 से 40 साल की होना चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको अप्लाई कैसे करना है, आपको अप्लाई इस ईमेल आईडी पे, देखिए यहाँ पे जो लिखा हुआ है M W C D research at the rate government dot in, तो इस ईमेल आईडी पे जो यहाँ पे लिखा हुआ है ब्लैक कलर में, इस ईमेल आईडी के ऊपर आपको क्या-क्या चीजें भेजनी है आप बड़े ध्यान से समझ लीजिए। देखिए सबसे पहले आपको सेल्फ अटेस्टेड फॉर्म भरना है, फिर उसे फिर उसे स्कैन करना है। तो आप इस ईमेल आईडी पे क्या भेजेंगे, सबसे पहले सेल्फ अटेस्टेड फॉर्म भर के आपको भेजना। सेल्फ अटेस्टेड फॉर्म क्या है देख लीजिए, यहाँ पे ना ये इसी फॉर्म, इसी पीडीएफ के नीचे आपको एक सेल्फ अटेस्टेड फॉर्म मिलेगा। तो मैं आपको एक सेल्फ अटेस्टेड फॉर्म दिखा देता हूँ। देखिए इसी को बोलते हैं सेल्फ अटेस्टेड फॉर्म। एक ये वाला पेज है, थोड़ा दिख नहीं रहा होगा आपको, एक ये वाला पेज है और उसी के नीचे एक और पेज है, इसे इसे हम बोलते हैं सेल्फ अटेस्टेड फॉर्म। इन दोनों फॉर्म को आपको भरना है, भर के फिर उस इस साइन करके उसके बाद इसे स्कैन कर लेना है। तो इसे सेल्फ अटेस्टेड फॉर्म को आप स्कैन कर, करेंगे, उसके बाद और क्या स्कैन करेंगे, देखिए दूसरा चीज आपको क्या करना है, आपका अपना सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स। सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में क्या आएगा, जैसे आपकी अपनी आईडी प्रूफ, आपका अपना एड्रेस का प्रूफ, आपकी अपनी मार्कशीट। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आईडी प्रूफ, एड्रेस और मार्कशीट देंगे। बट अगर आप कहीं पे टीचर हैं तो आप अपना ID proof, address proof, marksheet और आप अपना ज्वाइनिंग लेटर भी देंगे अगर आप टीचर हैं तो। या फिर अगर आप एक्टिविस्ट हैं तो ID proof, address, marksheet plus के प्लस साथ में आपको अपना ज्वाइनिंग लेटर भी देना पड़ेगा कि आप कौन से एनजीओ में काम कर रहे हैं। बट अगर आप स्टूडेंट हैं तो ध्यान से समझिए, आप अपना आईडी प्रूफ, एड्रेस प्रूफ और मार्कशीट ही देंगे, उसके अलावा आपको कुछ नहीं देना। तो ये इन तीनों चीजों का आपको पीडीएफ बनाना है, प्लस सेल्फ अटेस्टेड फॉर्म जो अभी मैंने बताया उसका पीडीएफ बनाना है आपको। बना इन दोनों के पीडीएफ प्लस में आपको एक एक्सेल शीट दिखाई देगी। अभी मैं आपको दिखाता हूँ एक्सेल शीट, उस एक्सेल शीट को भरना है, ठीक है। अभी मैं दिखा देता हूँ, देखिए जैसे ही मैं बैक जाऊंगा ये पीडीएफ हटेगी, यहाँ पे एक एक्सेल शीट नीचे दे, दी गई है, तो आप इस एक्सेल शीट को एक बार डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। जैसे ही एक्सेल शीट ओपन होगी तो आपको कुछ इस तरीके से एक्सेल शीट दिखेगी। आई होप आपको कुछ दिख नहीं रहा होगा, बट फिर भी अगर मैं इसे थोड़ा बड़ा करूं तो आपको देखिए ये कुछ एक्सेल शीट ऐसे दिखेगी। तो आपको ना इस एक्सेल शीट को पूरे अच्छे तरीके से भरना है। पहले में नेम ऑफ एप्लीकेंट, फिर डेट ऑफ बर्थ, फिर जेंडर, फिर ईमेल आईडी, फिर आपको अपना पैन आधार नंबर, फिर आप रूरल से हैं या अर्बन इलाके से हैं, फिर स्टेट डिस्ट्रिक्ट, ये आपको पेन, ये सारी चीज आपको एड्रेस अपना भरना, फिर कौन से कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं आप, अपना उस यूनिवर्सिटी का नाम बताइए, ये सारी चीजें आपको भरनी है, ड्यूरेशन, ये सब आपको भरनी है, ठीक है। तो आप एक चीज ध्यान से समझिए, पहले इस चीज में ध्यान से समझने वाली बात यह है इस चीज में कि जब आप इस एक्सेल शीट को भरेंगे तो आपको एक्सेल शीट में ही भरना है, इसे ही यहीं पे आप क्लिक करेंगे तो ऑप्शन आ जाएगा, आपको भरना होगा। इस एक्सेल शीट को भी भरना है और फिर इसे सेव करना है।
इस एक्सेल शीट को आप पीडीएफ में कन्वर्ट नहीं करेंगे, यहाँ पर उन्होंने लिखा है इस एक्सेल शीट को एक्सेल शीट के ही फॉर्म में कन्वर्ट करके रखना है। तो करेंगे क्या, इस एक्सेल शीट को भरना है और इसे ही एक्सेल शीट की फॉर्म में ही सेव कर लेना है। अब ये आपकी दोनों दोनों चीजें हो गई। इसके बाद आप करेंगे क्या, अब आपका तीनों चीज तैयार हो गया है। जो चीज आपको भेजनी है, कौन कौन सा, जब मैंने बता दिया आपको, एक सेल्फ अटेस्टेड फॉर्म जो अभी नीचे बताया था वो, प्लस में आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स और प्लस में अभी जो मैंने एक्सेल शीट बताई है, एक्सेल शीट के फॉर्म में ही सेव होनी चाहिए, पीडीएफ के फॉर्म में नहीं। इन तीनों को सेव करके, इन तीनों को सेव करके आप W C D research at the rate government dot in की ईमेल आईडी पे सेंड कर देंगे। कब तक आप सेंड कर सकते हैं, याद रख लीजिए प्लीज, जो लास्ट डेट है आपकी है वो 12/3/2024 तक ही आपको भेजना है। तो जल्दी से जल्दी भेज दीजिए, वो भी 12/3 तक को आप 5 बजे तक ही भेज पाएंगे, उसके बाद आप नहीं भेज पाएंगे। तो प्लीज इस बात का आप ध्यान में रखिए, लास्ट डेट से पहले आपको ये सारे काम निपटा देने हैं, ठीक है। अगला इन्होंने बोला हुआ है कि आपको वही है कि हर महीने आपको बीस हजार रुपया दिया जाएगा। एसी का ट्रेन या एसी बस का ट्रेन जब आप अपने घर से दिल्ली को आएंगे, दिल्ली से जब आप अपने घर को जाएंगे तो जितना भी खर्चा रहेगा इनके द्वारा रिइंबर्समेंट कर दिया जाएगा। तो प्लीज आप अपनी टिकट बचा के रखिएगा, तभी ये देंगे आपको पैसा, ठीक है। एंड उसके बाद आपको हॉस्टल दिया जाएगा। देखिए आपको रहने के लिए दिल्ली में हॉस्टल दिया जाएगा, आपको इधर उधर कहीं भटकना नहीं पड़ेगा, आपको रहने के लिए हॉस्टल दिया जाएगा, वहीं पे ही रह के आपको internship करनी है। बट हाँ, आपको खाने का खर्चा खुद करना पड़ेगा, मेस होगा, मेस का जो भी चार्ज होगा वो आपको देना पड़ेगा। बट बीस हजार रुपए आने जाने का खर्चा प्लस रहने के लिए हॉस्टल सब इन्हीं की तरफ से दिया जाएगा, खाने का खर्चा आप खुद करेंगे, ठीक है। आगे चलें, दूसरी बात ये भी इन्होंने लिखा हुआ है कि आप अगर चाहें तो internship शुरू होने से दो दिन पहले और internship शुरू होने के दो दिन बाद भी आके यहाँ पे हॉस्टल में रह सकते हैं, ये इन्होंने बोला हुआ है। जब ये सारा काम कंप्लीट हो जाएगा, जब आपकी internship कंप्लीट होगी तो आपको इनकी तरफ से एक सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा, ये बात भी यहाँ पे लिखी हुई है। कोई भी आपको तकलीफ, दर्द, बेचैनी, गुस्सा कहीं पे है तो आप इस पे भेज सकते हैं, जो भी आपको पूछना है या इनसे कोई भी बात करनी है, ठीक है। प्लस में अगर आपको कोई भी फिल करने में कोई भी परेशानी आती है, कोई भी दिक्कत आती है, आ, तो आप मेरे what's app channel से जुड़ सकते हैं, वहां से आप मेरा व्हाट्सएप नंबर ले सकते हैं। प्लीज आप मुझे कोई भी आपको दिक्कत आती है आप भेज दीजिए, हम आपको बता देंगे कि आपको किस तरीके से उस फॉर्म को फिल करना है। गलत फॉर्म को फिल नहीं करना है, तसल्ली पूर्वक फॉर्म को फिल करना है और अपनी सारी डिटेल सही सही इसमें फिल करनी है, ठीक है। फिर भी आपको कोई भी दिक्कत आती है प्लीज कॉन्टेक्ट कीजिए। इंस्टा पे भी हम लोग हैं, टेलीग्राम पे भी हम लोग हैं, व्हाट्सएप पे भी हम लोग हैं, तो जहां से भी आपको सुविधा पड़ती है आप वहां पे हमसे पूछ सकते हैं या फिर आप कमेंट कर सकते हैं तो भी हम आपको रिप्लाई दे देंगे, ठीक है। तो I hope ये सारी डिटेल्स कंप्लीट हो गई हैं। ये internship बहुत अच्छी है और बहुत सारी ये सिर्फ लड़कियों के लिए है, तो बहुत सारी लड़कियां इसमें अप्लाई करती हैं। तो अगर आप किसी भी, चाहे आप रूरल एरिया से हैं, अर्बन एरिया से हैं, तो आपको डेफिनेटली इस internship में अप्लाई करना चाहिए, ठीक है। I hope everything is complete. तो मिलते हैं अगली internship में।